वह अपने घर की इकलौती बेटी थी। पढ़ाई लिखाई में होनहार और कुछ करने का जुनून लेकर इसी साल गाजियाबाद के ए बीस इंजीनियरिंग कॉलेज में एडमिशन लिया था। वो बचपन से ही इंजीनियर बनने का सपना देख रही थी और जब उसे अपना पसंदीदा कंप्यूटर साइंस ब्रांच मिल गया, तब मानो उसके सपनों को पंख लग गया। अपने सपने को पूरा करने के लिए हर रोज वह अपने घर से कॉलेज जाने लगी। कॉलेज से वापस आकर कॉलेज की ढेर सारी कहानी अपनी माँ के साथ शेयर करती और फिर रात होते ही पढ़ाई में लग जाती थी, हंसती, मुस्कुराती। कीर्ति हर किसी के आंखों की तारा थी, लेकिन न जाने कीर्ति की खुशियों को किसकी नजर लग गई। सत्ताईस अक्टूबर की शाम जब कीर्ति के घर वाले उसके घर आने का इंतजार कर रहे थे, तब कीर्ति तो घर नहीं आई, लेकिन कीर्ति के नंबर से ही एक कॉल आया। वो कॉल पुलिस वाले की तरफ से था। पुलिस ने उन्हें बताया कि कीर्ति हॉस्पिटल में है, उसकी हालत बहुत नाजुक है, आप लोग जल्द से जल्द हॉस्पिटल पहुंचे। तो आखिर क्या हुआ था कीर्ति के साथ, चलिए जानते हैं आज की इस वीडियो में। दोस्तों, हर माँ बाप की यह ख्वाहिश होती है कि उनके बच्चों के सारे सपने पूरे हो। भले ही अपने बच्चों के सपने को पूरा करने के लिए उन्हें कितनी भी कुर्बानियां क्यों ना देना पड़े, वो पीछे नहीं हटते हैं। उत्तर प्रदेश के हापुड़ की रहने वाली 19 साल की कीर्ति के माँ बाप भी अपनी बेटी के लिए दुनिया भर की खुशियां चाहते थे। कीर्ति अपने माँ बाप की इकलौती औलाद थी, इस वजह से वह घर वालों की कुछ ज्यादा ही प्यारी थी। इकलौती होने की वजह से कीर्ति की परवरिश कुछ ज्यादा ही लाड प्यार से हुआ था। बचपन से ही अच्छे और खुशनुमा माहौल में परवरिश पाने की वजह से कीर्ति भी काफी खुशमिजाज लड़की थी। वह हर किसी के साथ प्यार और इज्जत से पेश आती थी और कभी कोई ऐसा काम नहीं करती थी जिससे उसके मम्मी पापा उससे नाराज हो जाए। वो बचपन से ही पढ़ने लिखने में काफी ज्यादा होनहार थी। स्कूल में हमेशा उसके अच्छे मार्क्स आते थे और एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज में भी वो हमेशा आगे रहती थी। कीर्ति ने ट्वेल्थ तक की पढ़ाई हापुड़ से ही की। कीर्ति का सपना बचपन से ही इंजीनियर बनने का था। अपने इस सपने को पूरा करने के लिए वो जेईई की तैयारी करने लगी। 2022 में कीर्ति जेईई क्रैक करने में कामयाब भी हो गई और उसे लखनऊ के ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती लैंग्वेज यूनिवर्सिटी में इंजीनियरिंग में एडमिशन भी मिल गया। लेकिन कीर्ति के घर वाले अपनी इकलौती बेटी को घर से इतनी दूर भेजना नहीं चाह रहे थे, इसलिए कीर्ति ने उस साल एडमिशन नहीं लिया और दोबारा से जेईई की तैयारी में जुट गई। 2023 में वो फिर से जेईई एग्जाम क्रैक करने में कामयाब रही और इस बार उसे हापुड़ के पास गाजियाबाद में ही मौजूद एबीज इंजीनियरिंग कॉलेज में एडमिशन मिल गया। खुशी की बात यह थी कि इस बार उसे अपना मनचाहा ब्रांच कंप्यूटर साइंस भी मिल गया था। कीर्ति का सपना था कि इंजीनियरिंग पूरी करने के बाद वो फ्रांस या फिर अमेरिका में जाकर जॉब करेगी। अपने इस सपने को पूरा करने के लिए वह एडमिशन लेने के बाद से ही पढ़ाई में जुट गई थी। लगभग एक महीने पहले कॉलेज में नए सेशन की शुरुआत हुई तो कीर्ति भी घर से ही कॉलेज जाने लगी।
शुरुआत में कुछ दिनों तक कीर्ति के चचेरे भाई उसे कॉलेज छोड़कर आया करते थे और फिर उसे लाने भी जाते थे, लेकिन फिर कॉलेज में कई लड़कियों से कीर्ति की दोस्ती हो गई और फिर वो सारी लड़कियाँ एक साथ ही ऑटो से कॉलेज आने जाने लगी। कीर्ति के घर से कॉलेज कुछ ज्यादा दूर नहीं था, इसलिए दोस्तों के साथ आने जाने में उसके घर वाले को भी कोई प्रॉब्लम नहीं थी। और प्रॉब्लम हो भी क्यों, कीर्ति खुद इतनी हिम्मत वाली लड़की थी कि कोई भी परेशानी उसका रास्ता नहीं रोक सकता था। लेकिन यह तो बस हम इंसानों की ही सोच थी। ऐसा सोचते हुए हम यह भूल जाते हैं कि इंसानों की इस दुनिया में कुछ शैतान भी बसते हैं। तो कीर्ति के साथ हुआ यह कि हमेशा की तरह 27 अक्टूबर को भी कीर्ति घर से कॉलेज के लिए निकली। रास्ते में उसे उसकी दोस्त भी मिल गई और दोनों साथ में कॉलेज गई। वहां दिन भर कीर्ति ने क्लास अटेंड किया और छुट्टी होने के बाद वह घर के लिए निकल पड़ी। कीर्ति हमेशा ऑटो से ही आना जाना करती थी, इसलिए आज भी वह अपने दोस्त के साथ ऑटो से घर जा रही थी। रास्ते में उसकी अपने चचेरे भाई से बात भी हुई। कीर्ति ने अपने भाई को बताया कि वह थोड़ी देर में घर पहुंच रही है। अफसोस, कीर्ति का थोड़ी देर में घर पहुंचने का यह वादा कभी पूरा नहीं ना हो सका। ऑटो में सफर करते समय कीर्ति का मोबाइल उसके हाथ में ही था और इसी मोबाइल पर दो लुटेरों की नजर पड़ गई। कुछ देर से एक बाइक कीर्ति के ऑटो के आसपास ही चल रहा था, पर हाईवे पर यह सब मामूली चीज है, इसीलिए ना तो कीर्ति ने और न ही उसके दोस्त ने उस बाइक की ओर कोई ध्यान दिया। लेकिन जब यह ऑटो नेशनल हाईवे नंबर नाइन के डासना फ्लाईओवर के पास पहुंचा, तब बाइक सवार वहीं दोनों लोग ऑटो के बिल्कुल करीब आ गए और दरवाजे के पास ही बैठी कीर्ति के हाथ से उसका मोबाइल छीन लिया। उन दोनों ही बदमाशों को यह लगा था कि वह एक झपट्टे में ही कीर्ति के हाथ से मोबाइल ले लेंगे, लेकिन कीर्ति इतनी हिम्मत वाली थी कि उसने अपना मोबाइल नहीं छोड़ा। दो खूंखार लुटेरों के सामने एक 19 साल की मासूम सी लड़की थी, लेकिन फिर भी कीर्ति ने मोबाइल पर से अपनी पकड़ ढीली नहीं की और वह दोनों लुटेरे भी मोबाइल छोड़कर जाने को तैयार नहीं थे। एक मोबाइल की खातिर यह लुटेरे इंसानी जिंदगी को भी दांव पर लगाने से पीछे नहीं हटे। जब कीर्ति ने अपना मोबाइल नहीं छोड़ा, तब बाइक पर पीछे बैठे लुटेरे ने मोबाइल के बजाय कीर्ति का हाथ पकड़कर ही उसे ऑटो से नीचे खींच लिया। ऑटो से नीचे गिरने के बाद भी उन बदमाशों ने कीर्ति का हाथ तब तक नहीं छोड़ा जब तक उन्हें मोबाइल नहीं मिल गया। मोबाइल लूटने के चक्कर में दोनों बदमाशी कीर्ति को लगभग पंद्रह मीटर तक रोड पर घसीटते रहे। इस घटना में कीर्ति बुरी तरह जख्मी हो गई और फिर उसके हाथ से मोबाइल छूट गया, जिसके बाद दोनों लुटेरे मोबाइल लूट कर वहां से फरार हो गए। उस समय ऑटो में कीर्ति की दोस्त दीक्षा भी मौजूद थी। दो मिनट पहले तक जिस दोस्त के साथ वह हंसी खुशी बातें करते हुए घर जा रही थी, अब उसकी वही दोस्त सड़क पर जख्मी हालत में पड़ी हुई थी। दीक्षा ऑटो ड्राइवर की मदद से जख्मी कीर्ति को लेकर तुरंत लोकल हॉस्पिटल में गई। कीर्ति की हालत बहुत ज्यादा गंभीर थी, जिस वजह से उसे पिलखुआ मेडिकल कॉलेज रेफर कर दिया गया। लेकिन कीर्ति की हालत को देखते हुए उसे इस हॉस्पिटल से भी रेफर करते हुए गाजियाबाद के यशोदा हॉस्पिटल रेफर कर दिया गया। इधर हापुड़ में कीर्ति के घर वाले उसके आने का इंतजार कर रहे थे, लेकिन आज कीर्ति तो नहीं आई, बल्कि कीर्ति के नंबर से ही उनके पास एक कॉल आया। वो मनहूस कॉल जो उनकी दुनिया को हमेशा के लिए वीरान करने वाला था। ये कॉल पुलिस की ओर से की गई थी। पुलिस वाले ने कीर्ति के घर वाले को बताया कि कीर्ति हॉस्पिटल में भर्ती है, आप लोग जल्द से जल्द यहां पहुंच जाए। पहले तो उन्हें समझ ही नहीं आया कि यह उनके साथ क्या हो रहा है। अभी थोड़ी देर पहले तो कीर्ति ने कॉल करके बताया था कि वह थोड़ी देर में घर आने वाली है, पर अचानक यह क्या हो गया कि पुलिस वाले बता रहे हैं कि कीर्ति हॉस्पिटल में है। खैर, यह खबर सुनकर कीर्ति के घर वाले भागे भागे गाजियाबाद के यशोदा हॉस्पिटल पहुंचे। वहां पहुंचकर उन्हें पता चला कि उनकी बेटी वेंटिलेटर पर है और उसकी हालत बहुत ज्यादा गंभीर है। लेकिन कीर्ति के साथ हुआ क्या था? जब परिवार वालों ने यह सवाल किया, तब पुलिस ने कीर्ति के साथ हुई घटना के बारे में उसके परिवार वालों को बताया। एक मामूली से मोबाइल की खातिर उन दरिंदों ने उनकी बेटी की जिंदगी दांव पर लगा दी थी। इधर कीर्ति वेंटिलेटर पर जिंदगी और मौत के बीच जंग लड़ रही थी, वहीं दूसरी ओर गाजियाबाद पुलिस आरोपी की तलाश में जुट गई। पुलिस ने घटनास्थल के आसपास के इलाके के सीसीटीवी फुटेज को खंगालना शुरू किया। संयोग से जिस जगह पर यह हादसा हुआ था, वहां पर एक सीसीटीवी लगा हुआ था। कीर्ति के साथ हुई यह पूरी घटना सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गई थी। घटना में उपयोग किए गए बाइक के नंबर की मदद से पुलिस आरोपियों की तलाश में जुट गई। अस्पताल में कीर्ति की हालत और भी ज्यादा खराब हो रही थी। ऑटो से रोड पर सिर के बल गिरने की वजह से कीर्ति के सिर में काफी गंभीर चोट आ गई थी और उसके सिर की हड्डी भी टूट गई थी। डॉक्टर ने इमरजेंसी में उसके सिर का ऑपरेशन भी किया, लेकिन कीर्ति की स्थिति में कोई सुधार नहीं हुआ। ऑपरेशन के बाद भी कीर्ति वेंटिलेटर पर ही थी। डॉक्टरों ने कीर्ति की स्थिति में सुधार लाने की हर मुमकिन कोशिश की, पर अफसोस, कीर्ति का जख्म इतना गहरा था कि डॉक्टरों की हर कोशिश नाकाम साबित हुई और इस जालिम दुनिया के जुल्म का शिकार होने के लगभग 48 घंटे बाद कीर्ति इस दुनिया को हमेशा के लिए अलविदा कहकर चली गई। जिस पिता ने यह सपना देखा था कि उसकी बेटी एक दिन अपने सपनों के बलबूते ऐसी ऊंची उड़ान भरेगी कि सारी दुनिया उसे देखती रह जाएगी, आज वह पिता अपने उन सारे सपनों का बोझ लिए अपने उसी बेटी की अर्थी उठाने पर मजबूर था। जरा सोचिए उसे पिता के दिल पर क्या बीती होगी। खैर, अब कीर्ति इस दुनिया से जा चुकी थी। अब कीर्ति को इस दुनिया से कुछ नहीं चाहिए था सिवाय इंसाफ के।
गाजियाबाद पुलिस भी यह ठान चुकी थी कि वो हर हाल में अपने शहर की बेटी को इंसाफ दिलाकर ही रहेंगे। पुलिस ने आरोपियों की तलाश तेज कर दी। जांच के बाद पुलिस ने दोनों आरोपी की पहचान कर ली। इस घटना में जितेंद्र उर्फ जीतू और बोबिल उर्फ बलवीर शामिल था। यह दोनों ही पेशेवर अपराधी थे। जितेंद्र उर्फ जीतू के ऊपर तो हत्या की कोशिश और लूटपाट समेत कई सारे आरोपों में लगभग तेरह केस दर्ज थे और उसके ऊपर पच्चीस हजार का इनाम भी था। आरोपियों की पहचान होने के बाद पुलिस ने इन दोनों की तलाश तेज कर दी। घटना के अगले दिन ही शनिवार की शाम को ही पुलिस इन दोनों आरोपियों तक पहुंचने में कामयाब रही, लेकिन पुलिस को देखकर ये दोनों भागने की कोशिश करने लगे। आरोपियों को रोकने के लिए पुलिस को फायरिंग करनी पड़ी, जिसमें बलवीर के पैर में गोली लगी और वह जख्मी हो गया, पर जितेंद्र वहां से भागने में कामयाब रहा। पुलिस बलवीर को गिरफ्तार करके ले गई और जितेंद्र की तलाश शुरू कर दी। भागे हुए अपराधी की तलाश में ही गाजियाबाद पुलिस मसूरी थाना इलाके में गंगनाहर के पास चेकिंग कर रही थी। सोमवार यानी 30 अक्टूबर के सुबह पाँच बजे के आसपास पुलिस चेकिंग के पास से ही जितेंद्र गुजर रहा था। पुलिस को पहले से ही उसके वहां से गुजरने की इनपुट मिल चुकी थी। पुलिस को देखते ही जितेंद्र ने वहां से भागने की कोशिश करते हुए पुलिस पर ही फायरिंग करनी शुरू कर दी, जिसके जवाब में पुलिस ने भी गोली चलाई। जवाबी कार्रवाई में पुलिस के द्वारा चलाई गई यह गोली जितेंद्र को जा लगी और मौके पर ही उसकी मौत हो गई, जबकि दूसरा आरोपी पहले ही पुलिस की गिरफ्त में आ चुका था। तो इस तरह से गाजियाबाद पुलिस ने कीर्ति की मौत के 12 घंटे के भीतर ही उसे इंसाफ दिला दिया। लेकिन यह इंसाफ अभी अधूरा है। यह पूरा तभी होगा जब बलवीर को भी कड़ी से कड़ी सजा मिले और साथ ही कानून व्यवस्था यह सुनिश्चित करे कि दोबारा किसी भी कीर्ति या कार्तिक के साथ ऐसी घटना ना हो। जितेंद्र को तो उसके किए की सजा मिल गई, लेकिन आप बलवीर के लिए कौन सी सजा चाहते हैं? कमेंट में ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और ऐसे ही और भी वीडियो देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thanks for watching.